Hi everyone, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel CLYDKNITS। हमारी आज की वीडियो में हम बनाना सीखेंगे क्यूट सा बहुत ही प्यारा सा ये Stitch Pattern knitting design बनाना सीखेंगे। और ये आप किसी भी project पे बना सकते हैं, sweater, blanket, cap, scarf. Blanket पे तो बहुत ही क्यूट लगेगा और यकीन माने बहुत ही आसान है ये फॉलो करना। This pattern is repeat of four rows only. चार सिलाइयों का रिपीट है, मतलब चार चार सिलाई ही आपने रिपीट करते जाना है। बहुत आसान है ये फॉलो करना। यहाँ पे मैंने इस पैटर्न के लिए हमने multiple of 11 plus 4 stitches cast on करने हैं, प्लस एक्स्ट्रा दो एज स्टिचेस। सबसे पहले हम यहाँ पे फंदे Cast on करेंगे। मैं डिटेल में अभी एक्सप्लेन करूँगी कि किस तरह से मैं इसके लिए फंदे Cast on कर रही हूँ Beginners की हेल्प के लिए। अगर आपको आता है तो आप कर लें। Cast on के लिए आप कोई भी मेथड यूज़ कर सकते हैं। You can use any method to cast on stitches. Link given in description for this cast on method. Video tutorial जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है नीचे, अगर आप ये वाला Cast on करना चाहते हैं तो, जो मैं कर रही हूँ, वरना आप कोई भी यूज़ कर लें। Multiple of 11 plus 4 stitches I am going to cast on to demonstrate. If you want to cast on two extra 8 stitches, it's up to you. मैं अभी ग्यारह ग्यारह के हिसाब से फंदे डालूंगी। मैं ऊपर लिख भी दूंगी कि किस तरह मैं मल्टीपल ऑफ कह रही हूँ, आप समझ सकते हैं, बट जो बिल्कुल Beginner हैं उनके लिए मैं एक्सप्लेन करूँगी, ठीक है। दो चार छः आठ दस ग्यारह, ठीक है, इलेवन स्टिचेस, ग्यारह, then again eleven, ग्यारह, दो चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। सी, इसे कहते हैं मल्टीपल ऑफ इलेवन, मतलब ग्यारह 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 के हिसाब से हम फंदे डालेंगे। एक दफ़ा और कर लेते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। अभी हम इसको गिनते हैं ताकि आपको समझ आए। दो चार छः आठ दस ग्यारह, फिर से ग्यारह, दो चार छः आठ दस ग्यारह, दो चार छः आठ दस ग्यारह। मल्टीपल ऑफ इलेवन इसे कहते हैं। Eleven eleven eleven. You can cast on as many as you want. आप कितने भी चाहे project के हिसाब से जितना आपका project है, फॉर एग्जांपल बड़ा स्वेटर बना रहे हैं तो मतलब ज़्यादा फंदे चाहिए होंगे ना, बट आपने अगर ये वाला डिज़ाइन बनाना है तो मल्टीपल ऑफ आपने 11 डालने हैं, ग्यारह डालने, बट आखिर में आप क्या करेंगे, plus four, multiple of 11 plus four stitches cast on, one two three four. That's how we cast on multiple of 11 plus four stitches. इस तरह हम ग्यारह ग्यारह से के हिसाब से फंदे डाल के आखिर में चार फंदे एक्स्ट्रा डालेंगे, इसे कहते हैं मल्टीपल ऑफ 11 प्लस 4। और अब अगर आप एक्स्ट्रा, अ, दो फंदे डालना चाह रहे हैं एज स्टिचेस के लिए, एज स्टिच जो होता है वो नीट एजिंग के लिए होता है और ये आपको एक्स्ट्रा जो फंदे होते हैं वो साइड सीने के काम भी आते हैं। तो अगर आप डालना चाहें तो वो डाल लें, वरना अभी मैं बिगनर्स के लिए वो नहीं डाल रही ताकि उनको कन्फ्यूजन ना हो। You can cast on two extra edge stitches, extra two edge stitches if you want to. I am not casting on because I want to make it easy for beginners. Okay, so after casting on stitches, फंदे सिलाई पे डाल लेने के बाद multiple of 11 plus 4 stitches, 8 stitches are totally optional. यहाँ पे मैंने पहले बॉर्डर बुना है, ठीक है। स्वेटर बना रहे हैं या ब्लैंकेट बना रहे हैं तो आप पहले कोई भी बॉर्डर बुन लें। ये बॉर्डर मैंने सिखाया हुआ है, मैं कोशिश करके लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। One into one rib, uh, border by CLYDKNITS आप सर्च भी कर सकते हैं। तो पहले बॉर्डर बुनेंगे स्वेटर का, उसके बाद राइट साइड से आपने project शुरू करना है। After, after knitting border you will start your pattern from right side of your project. Row 1, right side of your project, पहली सिलाई फंदे कास्ट ऑन करने के बाद और बॉर्डर बुन लेने के बाद स्वेटर या कोई भी चीज़ बुन रहे हैं तो राइट साइड से knit four stitch, purl four stitches right side of your project. चार फंदे उल्टे बुन लेंगे, पर्ल फोर स्टिचेस, चार फंदे उल्टे बुन लेंगे, ठीक है। पर्ल मतलब उल्टा बुनना, निट मतलब सीधा बुनना। Now yarn back, धागा पीछे। मुझे किसी ने मैसेज किया, कमेंट किया है कि आप प्लीज़ या उर्दू में सिखाएं या इंग्लिश में सिखाएं, बट मुझे इसकी भी रिक्वेस्ट आती है क्योंकि सारे लोग ये लैंग्वेज नहीं समझ पाते, उर्दू हिंदी, तो उनके लिए मैं साथ-साथ इंग्लिश में भी एक्सप्लेन कर रही हूँ। तो प्लीज़ आप कोशिश करके गौर कीजिए जो चीज़ आप समझ सकें, मतलब अगर आप हिंदी उर्दू बोलते हैं तो आप वो वाली चीज़ समझें। और अगर देखें ना, ये आपके फ़ायदे की भी बात है कि मैं इंग्लिश में भी एक्सप्लेन कर रही हूँ ताकि आपको पता चले और दूसरे पैटर्न आप समझ सकें जो इस लैंग्वेज में नहीं है। तो रो 1 Purl four stitches मतलब चार फंदे आप उल्टे बुन लेंगे। Now knit two stitches, दो फंदे सीधे बुनेंगे धागा पीछे करके। पर्ल फोर knit टू। अभी make three stitches out of this one stitch. इस फंदे में से हम तीन फंदे बुनेंगे एक फंदे में से। कैसे? I am going to show you, मैं अभी आपको दिखा रही हूँ। ठीक है, ये इस तरह थोड़ा सा ऊपर आप लेंगे इसको। ठीक है, हाथ को आपने ना टाइट रखना है ना लूज, नॉर्मल रखना है। अब धागा लपेटेंगे, यार रैप यार्न अराउंड। ठीक है, आपने इस फंदे में से ये वाला फंदा बुना, लेकिन इसको ड्रॉप नहीं किया। Will not drop this. Knit one and wrap yarn around, again knit this stitch, same stitch. Okay, now drop this stitch. अब इस फंदे को नीचे गिरा देंगे। ये मैं फिर से करके दिखाऊंगी, आप गौर से देखिएगा। अब now slip this one, make three stitches out of one. एक फंदे में से तीन फंदे बुने और इसको पर्ल वाइज स्लिप किया। कैसे? इस तरह से नहीं, पर्ल वाइज स्लिप। ठीक है, now again फिर से make three stitches out of one. इस एक फंदे में से तीन फंदे बनाएंगे, मैं अभी दिखा रही हूँ आपको। जिस तरह सीधा फंदा बुनते हैं, एक फंदा बुनेंगे यहाँ से। Don't drop this stitch, ये फंदा नीचे नहीं गिराएंगे, इसको थोड़ा सा आप ऊपर करेंगे। अब फिर से धागा लपेटेंगे सिलाई पे, yarn, wrap yarn around, then knit this stitch again. Sorry, ठीक है, now drop this. अब इसको गिराएंगे, मतलब एक फंदे में से तीन फंदे हम मैंने किए। मैं फिर से रिपीट करूंगी, आप गौर से देखिएगा। Beginners के लिए I am not going to skip it, मैं कोई भी चीज़ स्किप नहीं करूंगी। Now knit two stitches, so you need to repeat this to the last four stitches. What you will do, purl four, knit two stitches, then make three stitches out of one, slip one, again make three stitches out of one, and then knit two stitches. You need to repeat this. हम क्या करेंगे, यही रिपीट करते जाएंगे जितने भी सिलाई पे आपके पास फंदे हों। चार फंदों को आपने उल्टा बुना है, दो फंदे सीधे बुने हैं, फिर एक फंदे में से तीन फंदे किए, फिर एक फंदे को स्लिप किया, फिर एक फंदे में से तीन फंदे किए, फिर दो फंदों को सीधा बुन लिया। नाउ अब फिर से धागा आगे, yarn forward, purl four stitches. We are repeating the process again.
हम फिर से वही चीज़ रिपीट करेंगे। अभी ये पहली सिलाई है, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, yarn back, knit two stitches, दो फंदे सीधे बुनेंगे। ग्रिप को आपने नॉर्मल रखना है, not loose not tight, tight tight भी नहीं रखना, लूज भी नहीं करना। अब knit two, now make make three stitches out of one. इस फंदे में से तीन फंदे बनाएंगे। यही चीज़ हम फिर से रिपीट कर रहे हैं। इसको थोड़ा सा लूज रखना है आपने, ठीक है। Don't drop this, इसको नीचे नहीं गिराना। अगेन या wrap the yarn around needle and knit this stitch again. Now drop it down. Slip this stitch purl wise and make three stitches out of one. Slip किया फंदा, फिर से एक फंदे में से तीन फंदे बनाएंगे। ये आप साथ साथ करते जाइएगा स्टॉप करके, ताकि फिर आपको प्रॉब्लम ना हो। Now knit two stitches, दो फंदे सीधे बुनेंगे। फिर से वही वाला प्रोसेस करेंगे। पर्ल फोर, धागा आगे, जब भी उल्टा फंदा बुनेंगे धागा आगे कर लेंगे, सीधा फंदा बुनेंगे धागा पीछे कर लेंगे, अगर आप बिगिनर्स हैं तो आपके लिए, ठीक है। पर्ल फोर, चार फंदे हमने उल्टे बुने। Now knit to, दो फंदे सीधे बुनेंगे। Now make three out of one, अब इस फंदे में से तीन फंदे बनाएंगे। एक धागा लपेटा, फिर से knit this and then drop it, फिर से इसको सीधा बुन के धागे को गिरा देंगे। अब स्लिप करेंगे इसको पर्ल वाइज, फिर से इस फंदे में से तीन फंदे, knit three out of one, सही है। अब knit these two stitches. Now last four stitches we need to purl them. आखिरी चार फंदों को now repeat this process to the last four stitches, then purl them, ठीक है। रो टू, दूसरी सिलाई, पर्ल फोर स्टिचेस, चार फंदों को अपने उल्टा बुन लेना है जो आखिर वाले थे, ठीक है। पर्ल फोर स्टिचेस। अब इन दो फंदों को भी आपने उल्टा बुन लेना है, ठीक है। ये आखिर वाले चार फंदे थे जो, और उसके बाद जो दो हमने उधर से सीधे बुने। अब ये जो तीन फंदे हैं जो कि एक फंदे में से हमने बनाए थे, स्लिप देम, Slip them. ठीक है, उनको स्लिप करेंगे, बुनेंगे नहीं। और ये जो हमने स्लिप किया था उसको हमने उल्टा बुनना है, purl. Now again slip these three stitches. ये जो तीन फंदे हमने एक फंदे में से बनाए थे उनको स्लिप करना है। Now purl these two stitches, इन दो फंदों को हम उल्टा बुनेंगे। Now you need to repeat this. What, इसको हम रिपीट करते जाएंगे। क्या ये चार फंदे आपने जो है उल्टे बुनने हैं और उसके बाद जो सीधे बुने थे इस साइड से उनको हमने उल्टा बुना है। फिर इन तीन फंदों को स्लिप किया, बीच में जो फंदा था उसको उल्टा बुना, फिर तीन फंदों को स्लिप किया और फिर इसको इन दो फंदों को उल्टा बुना। Now repeat this again. तो the last four stitches then purl them. I am not going to skip it. यही रिपीट करती जाएंगे आखिरी चार फंदों तक, फिर उनको उल्टा बुनेंगे। मैं कोई चीज़ स्किप नहीं कर रही, आप देखिएगा। अगेन पर्ल फोर, चार फंदे उल्टे बुन लें, ठीक है। फिर से हम इन दो फंदों को भी उल्टा बुनेंगे जो उस तरफ से सीधे बुने थे। अब ये जो तीन फंदे हैं जो कि हमने एक फंदे में से बनाए उनको स्लिप करना है। जो जो भी आपने तीन फंदे बनाए थे एक फंदे में से उनको आप स्लिप करेंगे, बुनेंगे नहीं। Now purl this stitch, again slip these three stitches, इन तीन फंदों को स्लिप करेंगे and purl these two stitches. Repeat this process again, purl these four stitches. ये फिर से हम करेंगे, चार फंदों को उल्टा बुन लेंगे जो बीच वाले चार फंदे हैं गार्टर स्टिच में। अब फिर इन दो फंदों को भी उल्टा बुनेंगे। अब ये जो तीन फंदे हमने बनाए थे एक वाले फंदे में से उसको स्लिप करेंगे और ये बीच वाला जो फंदा था उसको हम उल्टा बुनेंगे। टाइट नहीं रखना आपने। Again slip and purl these two stitches, दो फंदों को उल्टा बुन लेंगे। Now last four stitches purl them. अब जितने भी फंदे आपके पास होंगे आप उसी तरह बुनते जाएंगे और आखिर वाले चार फंदों को आपने उल्टा बुनना है दोनों साइडों से। रो थ्री, थर्ड रो, तीसरी सिलाई। This pattern is only repeat of four rows. ये सिर्फ चार सिलाइयों का रिपीट है, बस गौर से आप देखते जाइएगा, बहुत आसान है। पर्ल फोर अगेन, चार फंदों को आप उल्टा बुन लें।
ठीक है, धागा पीछे। अब ट्विस्ट करेंगे यहाँ पे। ये जो दो फंदे सीधे बुने हैं और एक फंदे का से हमने तीन फंदे बनाए हैं, वी विल ट्विस्ट देम। ठीक है, ब्रिंग दीज थ्री स्टिचेस, ये जो तीन फंदे हमने एक फंदे में से बनाए उनको हम आगे की तरफ से आगे लेकर आएंगे, और ये जो दो फंदे हैं जिनको हमने सीधा बुना है उनको हम पीछे ले जाएंगे। अब put these three stitches on the needle and knit them knit wise. हम इन तीन फंदों को आगे ले आए और अब इन तीन फंदों को साथ बुनेंगे। Knit them, knit these three together through front loop. आगे से हमने इनको सीधा बुन लिया, तीनों फंदों को, निट थ्री टुगेदर, तीनों फंदों को सीधा बुना है। Now knit these two stitches. अब इन दोनों फंदों को जिनको हम पीछे ले गए सीधा बुन लें। ये जो बीच वाला फंदा है इसको फिर से हम स्लिप करेंगे, स्लिप दिस स्टिच, बीच वाला फंदा। अब फिर से हमने ये तीन वाले फंदे और ये दो जो फंदे हैं इनको ट्विस्ट करना है। इधर ट्विस्ट किस तरह से करेंगे, अब ये जो दो फंदे हैं उनको आगे लेकर आना है थ्रू बैक साइड, पीछे की तरफ से, मतलब इन तीन फंदों को पीछे ले जाएंगे ये इस तरह से। अब इन फंदों को वापस सिलाई पे डालें, put them back on left hand needle and knit these two stitches. इन दोनों फंदों को सीधा बुन लेंगे। अब ये जो तीन फंदे हैं जो हमने एक फंदे में से बनाए वो पीछे हैं। अब इनको क्या करेंगे, इन तीनों फंदों को साथ बुनेंगे बट थ्रू बैक लूप। पहले वाले को हमने क्या किया, फ्रंट लूप से बुना, बट इसको बैक लूप से बुनना है। Knit these three together through back loop. Okay, now repeat this process to the last four stitches. क्या करना है आपने, purl four, twist three and two stitches, first knit three together through front loop, then knit two stitches, then slip one, then twist again two and three, bring two stitches forward, knit them and then knit these three stitches together through back loop. आपने क्या करना है, इसको रिपीट करते जाना है। चार फंदे सीधे उ-, उल्टे बुनेंगे, उसके बाद फिर पांच फंदों को ट्विस्ट देंगे। तीन फंदों को पहले थ्रू फ्रंट लूप बुनेंगे, उसके बाद फिर दो फंदे, फिर एक स्लिप किया और उसके बाद फिर से वो पांच फंदे जो थे उनको ट्विस्ट दिया। दो फंदे आगे लेकर आए, यहाँ पे जो सीधे बुने हुए थे उनको सीधा बुना, और जो तीन फंदे एक फंदे में से बनाए थे उनको हमने क्या किया, सीधा साथ बुन लिया through back loop. Repeat this to the last four stitches. I am not going to skip it, I am going to repeat to help you. मैं फिर से करके दिखा रही हूँ आखिर तक ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। चार फंदे सीधे, पर्ल फोर, now twist five. इन पांच फंदों को ट्विस्ट देंगे, तीन फंदों को आगे लेकर आएंगे, ठीक है। Bring three forward through front, put them back, वापस रखेंगे और उनको सीधा बुनेंगे थ्रू फ्रंट लूप, जिस तरह हम सीधा फंदा बुनते हैं पर तीनों को साथ बुनेंगे। अब निट दीज टू, अब इन दो फंदों को साथ साथ नहीं बुनेंगे पर सीधा बुन लेंगे। अब इस वाले फंदे को स्लिप करेंगे पर्ल वाइज। अब इन पांच फंदों को ट्विस्ट देंगे, twist these five stitches, bring these two stitches forward through back side like this, put them back, वापस रखेंगे, सीधा बुन लें दोनों फंदों को। अब knit these three stitches together through back loop, इस वाले फंदों को, तीन फंदों को सीधा बुनेंगे बट बैक लूप से। Repeat this again, yarn forward, धागा आगे, पर्ल फोर स्टिचेस, चार फंदों को उल्टा बुन लेंगे, ठीक है, धागा पीछे, ट्विस्ट दीज फाइव स्टिचेस, इन पांच फंदों को ट्विस्ट देंगे, bring three stitches forward, put them back, knit them. तीन फंदों को आगे ले आए, निडल पे वापस रखा और उसको सीधा बुन लिया। अब इन दो फंदों को सीधा knit these stitches, two stitches. Now slip one again, twist these five stitches again like this, put these two stitches back. अब इन दो फंदों को हम knit them. Knit means सीधा फंदा, purl means उल्टा। Now knit these three stitches together through back loop. इसी से इसको शेप मिलेगा। Now repeat this process to the last four stitches. इसी प्रोसेस को आपके पास जितने फंदे होंगे करते जाएंगे और आखिरी जो चार फंदे होंगे yarn forward and purl them, धागा आगे करके इनको आपने उल्टा बुन लेना है, ठीक है। Third row complete. Now fourth row, चौथी सिलाई, पर्ल ऑल स्टिचेस, सारे फंदे उल्टे बुन लें, ठीक है। सारे फंदों को हमने उल्टा बुन लेना है।
बहुत ही इजी है ये पैटर्न। चार सिलाइयाँ देखें हमारी कंप्लीट हो गई हैं, मैंने कोई भी स्किप नहीं की। ये जो स्लिप किया था उसको भी हमने उल्टा बुनना है। सारे सारे फंदे उल्टे बुनेंगे, ऑल स्टिचेस पर्ल देम। यहाँ पे हमारी चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। Now you need to repeat these four rows for your desired length of your project. अभी आपने ये चार सिलाइयाँ बस रिपीट करते जाना है। आपको जितना भी मतलब कि बड़ा project चाहिए, जितनी भी लेंथ आपको चाहिए, आप इसी तरह बस चार सिलाइयाँ रिपीट करते जाएंगे। This pattern is very easy to follow. So much for watching my video. अल्लाह हाफिज़।